अगली कॉलर हैं, बात कर लेते हैं, चंडी गर से हैं, रश्मी जी, स्वागत है आपका। प्ור ರाजक्ट कशूष। दिखने में और आँखों वी नज़र कमदोर है रोशनी पहले तुदूर किसी ये नज़िग वाले में धूमली नज़र आती है ति ये टीनों चीज़ में क्या गौन मुरिंगा में कैसे लोंगे फायदा करेंगे आपकी एज़ बता दीजिए फोटीवन और एक दोर हकिम साब मैं ये गौन स्या ले एक तीन महिने से कभी कभी तो मुझे एक लिए हल्का में फूस होता है और कभी कभी दर्द बर जाता जाता कि वेस्टेंट टॉयलेसर मैं बहुत दिनों पे ये कह रही हूं यूज करे रही हूं दर्द से पहले से किसके लिए जरा बताईएंगी ठीक है जिन लोगों को भी मेरे नस्खेजाद चाहिए तो मेरा यूट्यूब चैनल हकीम सुलिमान खान आप सब्सक्राइब कर ले लाइक कर ले तो रोजाना मेरी तरफ से आपको नस्खेजाद अपने आप ही पहुंच जाया करेंगे और यह जो मेर लिए और आपकी बात्ची थे यह भी हम उसी पर डाल देते हैं जो भी कोई नस्खा हम बताते हैं आपका सवाल और मेरा जवाब उस पर रोजाना डाले जाते हैं और एक से ज़्यादा नस्खेजाद आपको मिल जाते हैं तो यहां से ले लिया करिए अर दूसरी बात यह के गौन सिया से आपको फाइदा है और आप वैस्टन ट्याले भी यूज़ करते हैं वजन ज्यादा हो तो थोड़ा कम कर ले और यह भी दो महीने हुए हैं तिन चार महीने होते होते आपको पूरा फाइदा हो जाना चाहिए और क्या सवाइब हैर फॉन, इसकिन प्रॉब्लम हाँ दिखिए बहुत पहले होने लगा आपको हैर फाल भी स्किन प्रॉब्लम भी आपकी उमर बहुत कम है मुझे तो बहुत ही चोटी है तो गौन मौरिंगा सफेद एक ग्राम लेना होता है रोजाना अगर आप पतली से हैं तो दूसरे लें अगर आप रईस हैं पैसे वा अगर आप गरीब हैं तो पानी से लें तीनों से फाइदा करता है और ये अच्छा है और चालिस साल के बाद हमें कमस कम एक या दो कैलसियम की टेबलेट एक हफ़ते में जरूर खानी चाहिए ये भी हमारी जिसम की कई जरूरतों को पूरा करते हैं और चालिस के बाद हमारे अंदर वो प्रोड़क्शन नहीं रहता कैलसियम और कई ऐसी चीजों का जो कैलसियम की टेबलेट में मौजूद होता है जैसे जिंक है तामा है और विटामिन्स हैं और कैलसियम है तो एक टेबलेट या दो टेबलेट पूरे हफ़ते में दो बार खाएं और गौन मौरिंगा इस्तमाल करें बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके धन्रवाद में